Veg recipes में आज हम बनाने वाले हैं सूजी Apple हलवा। ये बहुत ही सिंपल रेसिपी है, इसमें कोई भी स्वीटनर का हमने यूज़ नहीं किया है। बच्चों के डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए भी बहुत अच्छी है। ऐसे चेंज आप अपने बच्चे को ये खिला सकते हो। तो सबसे पहले हमने लिया है सूजी या Semolina two tbsp, milk लिया है 1 कप। अगर आपके बेबी को मिल्क से डाइजेशन प्रॉब्लम है तो आप इसके जगह पर वाटर भी यूज़ कर सकते हो, ये बिल्कुल आपके ऊपर है। और हमने लिया है dry fruit powder 1 tablespoon, 1 tablespoon Ghee लिया है और एक Apple की प्यूरी है। इसे हमने कैसे तैयार किया है वो मैं आपको आगे रेसिपी में बताऊंगी। रेसिपी शुरू करने से पहले मैं बता दूं, माँ का दूध ही बच्चे के लिए सबसे फ़ायदेमंद होता है। तो शुरू करते हैं इसे बनाना। Apple को पील करके हम इसकी प्यूरी बनाएंगे। ये हम छः महीने के बच्चे के लिए बना रहे हैं तो इसे हम प्यूरी ही करेंगे। अगर आपका बेबी आठ महीने का है या अब उसने सॉलिड चालू कर लिए हैं लेना तो हम इसे ग्रेट भी कर सकते हैं। पील करने के बाद इसे हम रफली चॉप कर लेंगे और इसे ब्लेंडर में डाल के ब्लेंड कर लेंगे और हमारी Apple प्यूरी रेडी है। अब हमारे सारे Ingredients रेडी है। अब हमने एक स्टील का बर्तन ले लिया है, इसमें डालेंगे हम Ghee 1 tbsp. इसके बाद हम डालेंगे रवा Semolina 2 tbsp. अगर आपका बेबी छोटा है तो आप 1 tbsp डाल सकते हो। कोई भी चीज़ इंट्रोड्यूस करने से पहले आप इसे छोटे अमाउंट में दें और देखें कि उससे कोई एलर्जिक रिएक्शन तो नहीं हो रहा है बेबी को, फिर ही उसे कंटिन्यू करें। इसे लो फ्लेम पे एक मिनट तक हल्का सा सेक लेंगे, ज़्यादा नहीं सेकना है हमें। हल्का सा सेकने के बाद हम इसमें डालेंगे दूध। ये नॉर्मल गाय का दूध है, बॉइल्ड दूध है। अगर आपके बेबी को कोई डाइजेशन प्रॉब्लम है दूध से तो इसके जगह पर आप पानी भी डाल सकते हो। वैसे एक साल तक माँ का दूध ही देना चाहिए, पर ऐसे इंग्रेडिएंट आप दूध को यूज़ कर सकते हो। अब इसमें एक उबाल आने देंगे, उसके बाद आगे का प्रोसेस करेंगे। ऐसा करने से क्या होगा, सूजी जो है थोड़ी सी फूल जाएगी दूध के वजह से और थोड़ी सी कुक भी हो जाएगी। अब इसमें हम डालेंगे Apple प्यूरे जो अभी हमने बनाई थी थोड़ी देर पहले।
इसे आप ग्रेट भी कर सकते हो अगर आपका बच्चा सॉलिड स्टार्ट कर चुका है या आठ महीने से ऊपर है ट्रांजिशन के लिए आप ग्रेट भी कर सकते हो। इसे अच्छी तरीके से मिला लेंगे हम और इसे रिड्यूस होने के लिए रख देंगे। इसे आप खीर की कंसिस्टेंसी का दीजिएगा अगर आपका बेबी छः महीने का है तो, और इसे हल्का सा थिक भी रख सकते हो अगर आपका बेबी आठ महीने से ऊपर है। ये आप अपने बेबी के हिसाब से कीजिएगा। इसे हम लो फ्लेम पे रिड्यूस होने के लिए रख देंगे। अब ये मेरे डिज़ायर्ड कंसिस्टेंसी तक रिड्यूस हो गया है। अब इसे हम एक बोल में निकाल लेंगे। इसकी कंसिस्टेंसी को आप एक्स्ट्रा बॉइल्ड Milk डाल के या फिर पानी डाल के एडजस्ट कर सकते हो। आपका बेबी किस तरीके से खाना पसंद करता है ये उसके ऊपर है। तो अब हमारा Apple सूजी हलवा रेडी है। हमारे खाने पे गार्निश होता है तो बेबी के खाने पे भी गार्निश होना चाहिए। तो इसके ऊपर हम डालेंगे Dry fruit Powder. इसे अच्छी तरीके से मिला लेंगे। घी हमने सूजी में सेकने के टाइम डाल दिया था तो हमने ऊपर से घी नहीं डाला है। तो ये एकदम रेडी है। तो आप भी जाएं, ज़रूर बनाएं। मुझे आशा है कि आपके बेबी को भी ये पसंद आएगा। मेरी बेबी को ये बहुत पसंद है। Have a happy parenting. Enjoy.